हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं नायका के बारे में। इस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स और रिजल्ट्स में मिलियंस में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के रिजल्ट्स को डिस्कस करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर में thirteen thousand one hundred fourteen point sixty two million rupees का कंपनी का टोटल इनकम है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम में गिरावट आई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में एक अच्छा उछाल देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कंपनी के कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर purchase of stock in trade, inventory cost, employee की कॉस्ट एंड अलग अलग एक्सपेंसेस को मिलाकर कंपनी का total expense thirteen thousand thirteen thousand twenty eight point thirty three million rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिलता है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम में उतार चढ़ाव है ना, वैसे ही एक्सपेंस भी उतार चढ़ाव भरे ही देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट इस क्वार्टर के अंदर 22.75 मिलियन रुपीस का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट्स में और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले प्रॉफिट्स में एक बहुत ही बड़ी गिरावट आती हुई नजर आ जाती है, जो इस कंपनी को लेकर सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। बाकी इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर ईपीएस की बात करें तो वो यहाँ पर से zero point zero one rupees पर ट्रेड हो रहा है, जो भी क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले तेजी से कम होते हुए नजर आ जाता है। ओवरऑल रिजल्ट इस कंपनी का देखने जाए तो मेरे हिसाब से तो भाई बहुत ज़्यादा खराब रिजल्ट है और इस कंपनी की जो वैल्यूएशन है अभी करंट मार्केट प्राइस के ऊपर वो भी बहुत ज़्यादा है। तो आप लोगों को सलाह यही है कि भाई इन्वेस्टेड हो तो इस कंपनी के शेयर में होल्ड रख सकते हो लॉन्ग टर्म में हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड के साथ। बाकी यार न्यू इन्वेस्टमेंट करने की सलाह आप लोगों के लिए नहीं रहेगी। ये था यहाँ पर हमारा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर। बाकी लोअर लेवल्स के ऊपर खरीदारी करने के मौके आएंगे तो ज़रूर से अपडेट कर दूंगा। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर कर देना।